उत्तर कोरिया ने अमेरिकी राष्ट्रुपती डोनाल्ड ट्रम्प के बयान की तुलना कुट्टे से की उत्तर कोरिया के विदेश मंत्री री यांग हुनी अमेरिकी राष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्प के युएंग संबोधिन को कुट्टे के भूपनी की आवाज बताया है आपको बता दे कि ट्रम्प ने कहा था कि अमेरिका को मजबेर किया जा रहा है कि वो उत्तर कोडिया को पूरी तरह खत्म कर दे उनके इस बयान के बाद यान हो की तरफ से विवादिक टिपनी आई है यांग हो ने नियॉर्क में उनाइटर नेशन के मुख्यालय के नजदीक मीडिया को यह बयान दिया उन्हीं ने कहा कि कुट्टे भुखते रहते हैं जो लूस चलता रहता है यांग हो ने कहा कि अगर ट्रम्प सोच रहे हैं कुट्टे की तरह भुखने से हमाश चलय चकित हो जाएंगे तो वह सपना देख रहे हैं जब यांग हो से पूचा गया कि वह ट्रम्प त्वारा किम जोंग को रॉकेट मैन कहने पर क्या सोचते हैं तो यांग ने चुक्की लेते हुए कहा मैं ट्रम्प के सहयोगियों के लिए खेब प्रकट करता हूँ ट्रम्प की उत्तर कोरिया को दी धंकी के बाद मौर्थ कोरिया का यह पहला आधिकारिक बयान है यांग हो ने कहा कि रॉकेट मैन किम जोंग अपने शासम के लिए आत्मगाती मिशिन पर हैं इसी तरहें सबसे पहले खबरे पाने के लिए हमारे चैनल हाई स्ट्वनूस इंडिया को सबस्क्राइब कर लिए हम आपके लिए सबसे पहले खबरे लाते हैं अगर आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइप कमेंट और शेयर करना ना भूले